हेलो दोस्तों, तो आज हम अपना स्टार्ट करने वाले हैं medicinal chemistry फर्स्ट, और ये हमारे b pharmacy 4th semester का एक सब्जेक्ट है। जी हाँ फ्रेंड्स, 4th semester. तो चलिए हम इसको जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा Syllabus आपको दिख रहा होगा, तो ये हमारी यूनिट फर्स्ट है। तो पहले हम यूनिट फर्स्ट देखेंगे कंप्लीटली, फिर हम यूनिट सेकंड, और ऐसे ही हम यूनिट वाइज सारा अपना Syllabus जो है Cover करेंगे। और सिर्फ मेडिकम का नहीं, हम टोटल 4 सेम जो है Cover करने वाले हैं। तो जितने लोग न्यू आए हैं, बाकी जो हमारे थर्ड वाले साथ के हैं, तो उन सभी को पहले वेलकम 4 सेम में। उसके बाद जो भी नए लोग हैं वो क्या कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, जिससे आपको सारे के सारे आगे की वीडियोज़ मिलती रहेंगी और बहुत कुछ आपको मिलने वाला है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारा कुछ आपको मिल जाता है यहाँ पे, नोट्स भी आपको मिलेंगे, सारा कुछ। तो चलिए आज हम समझ लेते हैं, यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। तो हमारा Syllabus के अकॉर्डिंग पहली यूनिट में क्या है, introduction to medicinal chemistry, फिर हमारे हिस्ट्री एंड डेवलपमेंट है, फिजियोकेमिकल फिजिको केमिकल प्रॉपर्टीज हैं, फिर हमारे यहाँ पे ड्रग मेटाबॉलिज्म है। तो इन सब चीज़ों को आप जो है हम आगे देखते जाएंगे। अभी जो हमारा मेन टॉपिक है आज जो हम Cover करेंगे वो हमारा है introduction to medicinal chemistry. तो आज हम सिर्फ इस टॉपिक को देखेंगे। तो स्लोली स्लोली जो है हम अच्छा सा स्टार्ट करते हैं, फिर हम फास्ट फास्ट सारा कुछ Cover करेंगे। तो पहले हम जानते हैं इंट्रोडक्शन की medicinal chemistry एक्चुअल में है क्या, उसके बारे में क्या कैसे है। तो इससे पहले जो हमने एक वीडियो और Cover की थी, उसमें हमने बताया था b pharmacy 4th semester के इंट्रोडक्शन के बारे में, स्ट्रेटजी कैसे हम उसको स्टडी करें, तो उसके बाद उसके सारे मतलब Syllabus वगैरह, छोटी बाती बातें जो आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाली हैं। तो उस वीडियो को आप मैं रिकमेंडेड करूंगा कि उसको आप जरूर जरूर देख लेना, अब तक नहीं देखी हो तो। तो उस वीडियो की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैं आपके पास डाल दूंगा, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं, या आपको यहाँ से आई बटन शो होगा, अगर हो जाती है वीडियो तो देख लेना, तो उसमें भी जाके आप उसको जो है देख सकते हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अपना यहाँ पे। तो medicinal chemistry एक्चुअल में है क्या, उसकी अगर डेफिनेशन देखा जाए तो वैसे अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इस टॉपिक से मोस्टली जो है डेफिनेशन वगैरह पूछी जाती है, लेकिन इसके बारे में हमको पता होना चाहिए क्योंकि इसी के बारे में हम जो आगे पढ़ने वाले हैं, जो भी हमारी पूरी की पूरी medicinal chemistry आएगी उसमें। तो पहली बात यह है कि जितने लोग डरते हैं या वो है, वो तो बिल्कुल भी मतलब नॉर्मल होता ही है, क्योंकि इतना भी कुछ ज़्यादा खास नहीं है जितना मतलब सोचते हैं कि 4th sem बहुत ज़्यादा हैवी है, बहुत ज़्यादा हार्ड है, कर नहीं पाएंगे। बहुत बहुत लोग तो ये कहते हैं कि सारे के सारे 8 सेम में हमारा 4 सेम ही है जो सबसे ज़्यादा हार्ड है। ऐसा इसलिए थोड़े बहुत बोल देते हैं कि मतलब यहाँ से स्टार्टिंग हुई है, हमारे लेवल इंक्रीज हुआ है, बट ऐसा नहीं है। आप इसको अच्छे से कीजिए, सारा कुछ सिंपल है, बस थोड़ा सा मतलब हार्ड वर्क से करना पड़ेगा, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, धीरे धीरे ये भी आपको सिंपल लगने लगेगा। बाकी इस सेम को अगर आप अच्छे से करते हैं तो वही बात आपकी फिफ्थ भी बहुत अच्छे से जाएगी, सिक्स सेम भी, बाकी सेम भी मतलब आपके बहुत अच्छे से जाएंगे, क्योंकि ये सेम हमारा क्या है, बेस है। अब अगर हम इंट्रोडक्शन की डेफिनेशन जानें तो it is a branch of chemistry that is intersection of organic chemistry, pharmacology and various other biological specialities. मतलब हम कह सकते हैं कि ये केमिस्ट्री आपको वर्ड दिख रहा होगा तो ब्रांच तो ये केमिस्ट्री की है, लेकिन इसके अंदर क्या है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री मिली हुई है। फिर Pharmacology, Pharmacology क्यों मिली है, क्योंकि इसमें जो हम ड्रग्स के बारे में स्टडी करेंगे। फिर हमारा यहाँ पे आते हैं वेरियस बायोलॉजिकल स्पेशलिटीज, मतलब बायोलॉजिकल जो हमारे बॉडी से रिलेटेड क्या चीज़ें कैसे हो रही हैं। तो ऑब्वियसली बात है कि अगर ड्रग्स की बात हो रही है, ड्रग्स हमारी बॉडी में जाके असर दिखाएंगी तो बायोलॉजिकल एक्टिविटीज तो ऑटोमेटिक ही आ जाती हैं। तो ये समझिए कि सारी चीज़ों का मिश्रण हमने मिला के एक अलग से केमिस्ट्री बनाई है, उसको हम यहाँ बोलेंगे medicinal chemistry. अब आप ये तो बिल्कुल मत समझना कि pharmacology is directly proportional to medichem, ऐसा नहीं है। एक और बात, यहाँ जहाँ मैं मेडिकेम वर्ड यूज़ करूँ उसको आप समझना medicinal chemistry. तो मेडि medicinal chemistry लंबा हो जाता है, तो उसकी जगह हम यहाँ पे मेडिकेम यूज़ करेंगे, मेडिकेम फर्स्ट हमारे इसके लिए। तो ठीक है फ्रेंड, यही है। तो Pharmacology एक्चुअल में सेम नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंस होता है, वो मैं आपको बता दूंगा। और बात है देखें तो it is a discipline that includes the design, development and synthesis of pharmaceutical drug. तो ये लाइन हमारी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप वर्ड देखें क्या लिखा है, डिजाइन, मतलब आप कोई भी चीज़ जब बनाते हैं तो पहले हमारा क्या लिख के आता है, डिजाइन, फिर आती है हमारी डेवलपमेंट, मतलब उस चीज़ को हम क्या कर रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, तैयार कर रहे हैं। फिर हमारी आती है सिंथेसिस। हम अब तक पढ़ते आए थे सिंथेसिस हमारी क्या होती है, मेथड ऑफ प्रिपरेशन, मतलब हम किसी को कैसे बना रहे हैं, तो ये हमारे कहलाते हैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन यानी कि सिंथेसिस। तो ये तीनों चीज़ें हम पढ़नी किसके बारे में है, फार्मास्यूटिकल ड्रग्स, जो हमारे ड्रग्स होते हैं उनके बारे में हमें यहाँ पे जो है स्टडी करनी है। फिर हमारी एक और चीज़ यहाँ पे आती है, अभी आप ये देखिए क्या क्या हम पढ़ने वाले हैं। ये हम medicinal chemistry का इंट्रोडक्शन देख रहे हैं, फिर जैसे जैसे हम आगे जाते जाएंगे अपने Syllabus को Cover करते जाएंगे, ये सारी चीज़ें आप ऑटोमेटिक ही समझ जाएंगे, बस ये थोड़ा सा जानना जरूरी होता है ओवरव्यू की तरह। फिर it also involve the studying of existing drugs, their, their biological activities, फिर देयर स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप। तो ये वर्ड आ गया जो हमारा सार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है, सार क्या होता है। और इसको जो है मेडिकेम में हम देखा जाए तो एक्चुअल में बहुत ज़्यादा मतलब हेल्पफुल है, रियल लाइफ में एक्चुअल में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। उसके बाद जो एग्जाम वगैरह हमारे होते हैं उसमें भी हेल्पफुल है। ऑब्वियसली बात है, एग्जाम के बारे में तो सोचना पड़ता ही है। और यहाँ पे जो हमारे पहले से बने हुए ड्रग्स हैं उसकी हम सार स्टडी करेंगे, यानी कि स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप ये चीज़ स्टडी करेंगे, उसकी बायोलॉजिकल एक्टिविटी क्या होगी उस चीज़ को स्टडी करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे स्टडी करनी है मेडिकेम के अंदर। अब बात आती है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, यानी कि किस तरह ड्रग क्या कैसे कर रहा है उसके बारे में जानेंगे। फिर ड्रग्स के यूजेस क्या हैं ये भी हम इसके अंदर देखते हैं। फिर सिंथेसिस ऑफ ड्रग्स ये क्या चीज़ है इसके बारे में भी जानेंगे कि ड्रग्स आखिर बना कैसे। फिर हमारा आता है सार स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप। तो इन चार चीज़ों के बारे में हम जानेंगे और भी बहुत सारी बातें हैं तो इन सबको हम जानते हैं। तो चलिए एक एग्जाम्पल भी समझ लेते हैं मेडिकेम के बारे में कि एक्चुअल में ये है क्या। तो अब थोड़ा सा इंटरेस्ट आपको आने वाला है, ये थोड़ा थ्योरिकल पोर्शन हो जाता है, थोड़ा सा बोरियत वाला। तो ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। अब एक बात मैं बता दूं, जिसने भी मेडिकेम बनाई होगी ना, जरूर थोड़ा सा शरारती और खुरापाती रहा होगा। जैसे आपने क्लास में दो चार बच्चे देखे होंगे कि अगर ये ना होता तो क्या होता, अगर सूरज ना होता तो क्या होता, बादल ना होते तो क्या होता, ये ना होता तो क्या होता, इसकी जगह ये होता तब क्या होता। तो ऐसे ही कुछ सवालों से मिलके हमारा तैयार हुआ है सार, यानी कि स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप। अब इस वर्ड को अगर हम देखें, क्या है हमारा स्ट्रक्चर, यानी कि उसका जो हमारा डायग्राम होता है वो, फिर उसकी एक्टिविटी यानी कि वो कैसे परफॉर्म कर रहा है, एक्टिविटी क्या है, काम कैसे कर रहा है, इन चीज़ों के बारे में।
रेस रिलेशनशिप रिलेशनशिप तो आप लोग जानते होंगे, बहुत लोग शायद रख भी रहे होंगे। तो रिलेशनशिप मतलब इन दोनों का संबंध क्या है, एक दूसरे से ये कनेक्टेड कैसे हैं, ये चीज़ हमारी यहाँ परफॉर्म करती है। अब जैसे मैं आपको यहाँ बताता हूँ, ये हमारा है पैरासीटामोल। आपको टैबलेट की तरह दिख रही होगी, ये हमारी फिजिकल रूप है जो हमको शॉप वगैरह पे कहीं पे मेडिकल पे जाके मिलती है और हम जो है उसको खाते हैं इसी तरीके से। लेकिन क्या ये एक्चुअल में ऐसे ही बन जाती है? नहीं फ्रेंड्स, उसका आप ये देखिए डायग्राम। अब ये डायग्राम जो है ये हमारा पैरासीटामोल का डायग्राम है, टोटल स्ट्रक्चर जो हमारा है। अब ये बना कैसे, आप अगर इसको टुकड़ों में देखो तो ये हमारा एक अल्कोहल ग्रुप है OH, ये हमारा अमीन ग्रुप NH जुड़ गया, एक हमारा सी ओ सी एच थ्री, ये हमारा इथॉक्सी ग्रुप है। तो ये देखेंगे कई सारे ग्रुप मिलके, और ये हमारी मेन क्या है यहाँ बेंजीन रिंग। तो ये सारी चीज़ों ने मिलके एक पैरासीटामोल का स्ट्रक्चर तैयार किया। अब आप लोग अब तक जो हम स्टडी करते आए थे कि method of preparation of phenol, method of preparation of benzene, ये सारी चीज़ें आपने स्टडी की है ना ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। अब हमको लगता था वो सब फालतू में है, कुछ इसका मतलब तो है नहीं, लेकिन ऐसा नहीं होता, उसका बहुत ज़्यादा मतलब होता है, क्योंकि उन्हीं से क्या बनते हैं हमारे स्ट्रक्चर फॉर्म होते हैं। यानी कि हमारी कोई जैसे बेंजीन फॉर्म हुई तो हमने क्या किया, बेंजीन कैसे बनता है, या हम देखें कि एल्कोहल कैसे बनता है, हमने ये देखा, फिर इसका एल्कोहल का हमने यूज करके यहाँ पैरासीटामोल बना लिया। बनाया कि नहीं बनाया? तो हमको अल्कोहल कैसे बनाना है ये पहले पता होना चाहिए, तो वो हमने वहाँ सीखा था मेथड ऑफ प्रिपरेशन में। तो देखा जाए तो सारी चीज़ें जो है को रिलेट होती हैं, सारी चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड होती हैं, तो कुछ भी हमारा ऐसा नहीं होता जो हमने अब तक बेकार स्टडी किया हो, सारा कुछ हमारे काम आने वाला है। ठीक है फ्रेंड, अब वो बात आती है ये वाली कि अगर OH की जगह और कुछ जुड़ जाता तब, अगर हमारा ये इथॉक्सी ग्रुप ना होता, इसकी जगह फिनोलिक ग्रुप होता तब क्या होता, अगर इसमें ये सी एच थ्री हट जाए तब क्या होगा, यानी कि जो स्ट्रक्चर है इसकी ये पॉसिबिलिटीज़ क्या होती हैं कि अगर इसकी जगह ये कुछ और हो तब ये कैसा रिएक्ट करेगा। अभी पैरासीटामोल का काम देखा जाए तो ये एज अ पेन किलर भी काम करती है, मतलब कोई मतलब ज़्यादा दर्द वगैरह हो उसको कम करने के लिए, और सबसे काम आती है हमारी फीवर को कम करने के लिए। अगर बुखार आ जाता है तो नॉर्मली कोई भी पर्सन हो उसे पैरासीटामोल दे दी जाती है, मतलब उसका बुखार कम करने के लिए। तो इन सब कामों के लिए हमारी पैरासीटामोल जो है यूज़ की जाती है। ठीक है, अब अगर पैरासीटामोल का ये स्ट्रक्चर, अगर इसमें हम ये वाला ग्रुप हटा दें यहाँ से और इसकी जगह हम फिनोलिक एक ग्रुप जोड़ दें, तब क्या ये सेम मतलब अपनी एक्टिविटी परफॉर्म करेगी? नहीं फ्रेंड, या तो इसका असर कम हो जाएगा या इसका असर ज़्यादा हो जाएगा, या तो ये मतलब हेल्पफुल और ज़्यादा बढ़ जाएगी या ये हार्मफुल हो जाएगी। तो इस तरह की चीज़ें हमारी देखी जाती हैं सार के अंदर, यानी कि स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप, मतलब उसका स्ट्रक्चर जो है इसको अगर हम चेंज कर दें या कुछ अल्टर कर दें या कुछ मिस कर दें या कुछ और एक्स्ट्रा जोड़ लें, तब इसकी एक्टिविटी जो है यानी कि इसका जो परफॉर्म है, इसका एक्शन है, वो हमारा सेम रहेगा कि बदल जाएगा। तो इसी तरह से जो हमारी नई नई दवाइयां हैं उसको भी डेवलप किया जाता है फ्रेंड, इसी तरह से किया जाता है। जैसे आप ये समझिए कि हमारी कोई पैरासीटामोल है, आपने डोलो देखी होगी, एक टैबलेट आती है डोलो 650 एम जी, या बहुत भी देखी जाए, जो बुखार आता है साल्ट सब में पैरासीटामोल यूज़ है, लेकिन साथ में कुछ इसके इंग्रेडिएंट बदल देते हैं, कुछ एक्टिव मतलब दो चार चीज़ें मतलब बदलते रहते हैं, एजेंट वगैरह बदल बदल के बहुत सारी दवाइयाँ बना दी गई हैं। कोई पैरासीटामोल देगा, कोई डोलो देगा, कोई अलग देगा, कोई सिरप दे देगा, कोई इंजेक्शन लगा देगा। इलाज एक ही है कि बुखार आ रहा है उसको कम करना है, लेकिन देखेंगे तरह तरह की हमारी दवाइयाँ हो गई हैं। तो वो सब हमारी कुछ इसी तरह से डेवलप की जाती है नई नई तरीके से। अब एक एग्जाम्पल आप ये समझ देता हूँ मैं कि जैसे बहुत सारे लोग गांव के होते हैं, ट्रैक्टर तो सबने देखा होगा। तो ट्रैक्टर जब चलता है तो उसके पीछे अगर हम ट्रॉली लगा दें जो हमारा वजन ले जाने वाला होता है, तब क्या करेगा, वो कोई सामान ले जाने लगेगा। अगर हम उसके पीछे हल लगा दें तो हल क्या करेगा, हमारे खेतों को मतलब जोतने में काम करेगा। तो ये आप देख रहे होंगे चीज़ें, मतलब हम क्या कर रहे हैं, पीछे उसकी चीज़ें चेंज करते जा रहे हैं, उसका वर्क जो है ऑटोमेटिक चेंज हो रहा है। मतलब हम चीज़ें चेंज कर रहे हैं और हमारा जो वर्क है वो भी उसका ऑटोमेटिक चेंज हो रहा है। तो उसी तरह यहाँ पे होता है कि अगर हम इसकी जगह और कुछ लगा दें तो हमारा अलग फंक्शन हो गया, अगर इसकी जगह हम ये लगा दें फंक्शन अलग हो गया, इसमें हम और कुछ ऐड कर दें तब इसकी जो प्रॉपर्टीज एक्टिविटी है वो हमारी चेंज हो गई। तो इन्हीं सबको हमारे इसमें पता करते हैं हम मेडिकेम, मेडिकेम में, यानी कि medicinal chemistry में। तो आई होप आप लोग को थोड़ा बहुत समझ आ रहा होगा क्या है। बाकी जो हम धीरे धीरे जब आगे बढ़ते जाएंगे इसके बारे में एक एक चीज़ डिटेल्स में पढ़ते जाएंगे, आपको सारा कुछ समझ आने वाला है। अब जैसे एक एग्जांपल मैं समझाता हूँ, ये हमारा ये है। अब क्या किया हमने, इसको फिनोलिक ग्रुप के साथ एक्सचेंज कर दिया इस वाले पार्ट को, ये हमारा क्या है, इथॉक्सी ग्रुप। अब क्या करेगा, इसकी जो मेटाबोलाइट है यानी कि मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया को ये क्या कर देगा, फॉर्म हो जाएगी एक अलग, और ये क्या हो जाएगी हमारे लिए भी टॉक्सिक यानी कि जहरीली हो जाएगी, थोड़ी डेंजरस हो जाएगी। तो आपने देखा हमने इस पैरासीटामोल का एक ये ग्रुप चेंज किया और ये हमारा पैरासीटामोल है, ये क्या करने लगा, टॉक्सिक हो गया हमारा। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा एक्टिविटी मतलब स्ट्रक्चर से कितना फर्क पड़ता है। तो ये हमारे कुछ कहलाते हैं स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप। बाकी इसके बारे में जो हम डिटेल्स में है वो हमारे आगे जैसे जैसे टॉपिक आते जाएंगे हम इसके बारे में डिटेल्स में सारा कुछ स्टडी करने वाले हैं। तो आई होप आप लोग को सब समझ आ रहा होगा। तो इसी तरह हम आगे के सारे टॉपिक समझेंगे और नोट्स जो हैं इसके आप यहाँ पे, ये हमारे एक ही एक ही मतलब पेज है, ये हमारा Syllabus है, यहाँ पे आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहाँ तक बस। इसके बाद बाकी मिलते हैं आपसे बहुत जल्द ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए friend thank you, take care.